कि सभी बच्चे रडी होंगे इस टेस्ट के लिए मोक टेस्ट नमबर टू जरनल इंटेलिजन्जी और रिजनिंग दोस्वां मुझे नहीं लगता अभी तक किसी भी यूट्यूब चैनल पर यह चीज़े स्टार्ट हुई होंगी कि सेक्षन टेस्ट करने की बात की होंगी त और जल्द ही हम आपकी चोईस पर डिपेंड करता है कि अगर आप टॉपिक वाइस प्रैक्टिस सेट चाहते हों कोशन के तो एक वीडियो हमें से दस कोशन रखा करेंगे और उनके साथ आपके साथ डेली प्रेसिंट करेंगे अल्टरनेट डेस भी हो सकता है क्योंकि मैतमे इतना आपको स्टॉंग बनना है रीजनिंग में तो चलिए फिर करते हैं स्टार्ट और जैसा कि आप सभी को पता है कि सेंडर स्पूंसर स्कीम के जोज लेक्टर चल रहे हैं उसको कवर होने के बाद आपका सिर्फ आपके इसके टॉपिक वाइस टेस्ट कने की बात की कर सक सकते हम टॉपिक वाइस टेस्ट को कंड़क्स जरूर किया जाएगा और हर वीडियो में हम दस्ते बंद्रा कोशन रखेंगे ताकि आपकी एक अच्छे से अच्छे लेवल से हल्प हो सके ठीक है तो चलिए फिर करते हैं लेक्टर को स्टार्ट विनर टाइम बिस्ट की और ह का लिंक मिल सकता है BLW का पूरा कोर्स मिल जाएगा आपको रीजनी का मैथमेटिक्स का जीके का और आपके जो सेक्टर टैस्ट चल रहे हैं इनका जो हमने चीज़े अभी तक पकड़ी है तो चले फिर करते हैं स्टार्ट अपने पास एक पैन और नोटबुक जरूर रख ल नहीं है आपका स्कोर आउट आफ ट्वंटी और लेवल आफ एक्जाम इजी था मॉडरेट था यहां फिर हाड डिफिकल्ट था यह तीन लेवल होते हैं हमारे इजी मॉडरेट यहां फिर हाड तो हम अपने स्क्रीन पर आ चुके हैं अपनी नोटबुक और बेस्ट का इस और सभी अच्छे से करें आपको इस चीज़ को ऐसे देखना है आपने ऐसे करना है जैसे आपका फाइनल एक्जाम हो क्योंकि प्रैक्टिस जो चीज़ें मैं करवा रहा हूं यहीं आपकी लास्त तक हेल्प करेंगा यह फ्री आफ कॉस्ट है इसके आपने कोई कॉस्ट पे देखना कि लाइफ चैट चल रहा है आप इसमें सिर्फ डिसकॉशन करो आप इस को बिनाओ किस तरह से इसको करोगे तो होपसो आप सभी ने इसका वीडियो को पास करके इसका अंसर मार कर लिया हूँ यह कोशन नमबर आपका फरस्ट है और चले देखते क्या होता है यह ब फिर बोलता है इस पर तीन डाट लगाने इस तरह से जब आपने इसको उपर की तरफ फोल्ड किया है तिके ना सोरी यह उपर की तरफ फोल्ड होगा नीचे की तरफ नहीं होगा उपर की तरफ फोल्ड किया है जब आप तो नीचे की तरफ फोल्ड करोगे यह इस तरह से ड जाएगा यह अपका इस तरह से बन जाएगा उस तरफ खोलोगे तो यह आपका बनजाएगा इस तरह से यह वह गहांग यह लंग program यह लग से यह लग से लग से काहां पे बनग रहे आप्शन आपशन आपका C option, C is the correct option, next question, find the odd figure from the given figure, odd figure को आपने यहां पर classified करना है, आपका classification का भी बन सकता ही, यह classification का ही topic है, प्याद रखना, out of syllabus आप मैंने कुछ मिन्य दाला है, पूरा जो CGL level है, उसी के recording यह चीज़ से सेट की गई है, जल्दी से देखिए, आपके कौन से ऐसी figure है, जो की सबसे अलग बना रही है, इन तीनों में सिफ तीन figure में से अलग बन रही है, option A, option B, option C, और option D, खुब सो आपने वीडियो को पास करके अपना अनसर मार कर लिया हो, तो इसमें जो figure बन रही है, वो आपकी option again, option C बन रही है, क्यों बन रही है, यहाँ पर देखिए, यह एक arrow ऐसे है, तो दो इसके opposite है, यह एक ऐसे है, दो इसके opposite है, यह एक है, ऐसे है, और एक इसके ऐसे है, फिर alternate चलता है, एक opposite, एक हैसे, एक opposite, एक हैसे, और यह दोनों ऐसे same में हैं, गलत आपको कुण साल लगते हैं, C option, question number third, जल्दी से बनाओ इसको, अब यह question logical के भी हो सकते हैं, mental reasoning के भी हो सकते हैं, क्यूंकि हमें यह चीज़े कहां पर देखने को मिली थी, हमें यह चीज़े देखने को मिली थी, सब इन्स, स्टॉक, उसके supervisor के exam में, उसमें यह चीज़े देखने को मिली थी, अब आप इसको sequence में कैसे ला सकते हो, अगर मैं इसको sequence में लाने की बात करूँ, तो यहां पर लिखू हूँ है, G, D बढ़ा है, G से, O, T बढ़ा है, D से, O, T is equal to, F, F बढ़ा है, B से, इसको आप इस तरह से sequence में ला सकते हो, simply, यह चीज़ मैंने करवाई भी है, हमारा पूरा BLW के reasoning आपको मिल जाएगी, description box में, पूरा course मिल जाएगा आपको, अब जी बोलता है, मुझे P कर जाना है, तो रास्ता यहां से बंद तो यह जा नहीं सकता गलत हो जाएगा, जी बोलता है मुझे टीके कर जाना है तो यह रास्ता फिर से बंद है तो यह जा नहीं सकता तो दोश्रों दोनों आपके गलत हुचेंगे तो आप्षिन डीज़ा क्रेक्ट आप्षिन नाइधर फर्स्ट नौर सेकंड अब यहां पर देखिए नेक्स कोशन आपका फिर से आ चुका है रही आंपने वीडियो को पास करके अपने अंसर मार कर है अब बोलता है कि all singers are dancers सारे के सारी singer है वो dancer है अभी इस तरह से बन चाहेगा यह आपका dancer आगया अब यहां पर क्या हो रहा है यह बता है आपको जो यह था यानि कि actor थे वो कुछ singer भी थे अब क्या हुआ कि जो कुछ dancer है वो actor भी बन चुके हैं क्योंभी उसका पार्ट उसमें जा चुक है अब बोलते हैं कि some actors are dancer कुछ actor dancer है कुछ actor dancer है जी बिल्कुल है यहां पर देखो यह वाला कोशन इसके बात सार है बिल्कुल सही नो सिंगर इस एक्टर एक तो बोला कि समय एक्टर रा सिंगर यह तो बोला नो सिंगर इस एक्टर यह गलत हो जाएगा आप्शन ओनली एक अंग्लूजन फालो कि नेक्स कोशन देखिए द्यान से इसको मैं जोम कर लेता हूं इसका अंसर बनाईएगा तुक्का यहां पर नहीं चलेगा तुक्का नहीं चलेगा तुक्का लगाओगे तो फेल हो जाओगे हो रहां जो मारा मोग टेस्ट वन था सेक्शन बच्चों ने काफी अच्छी उसमें दिया है कोई रिप्रेजेंटेशन यह बच्चों के कौन सा कोई आंसर गलत है उसमें कुछ भी नहीं है अच्छे से सब कुछ हो गया है तो फेल रही किसे यानि कि कोई ऐसा बच्चों न ने 11 स्कोर किया और टाप पर वहां पर 20 आउट ऑफ 20 भी है जो बच्चों ने कमेंट की है अब जो जूट बोल रहा हुगा वह अपने लिए बोल रहा हुगा ठीक है ना अब यहां पर बोले कि चिल्डन चाइल्ड वेंट 90 मीटर इन दी इस्ट 90 मीटर इस्ट की तरफ जात लिए टोल फाडर यह अब डिन दीर ओए और फीर नीच टेमी टी टने डराफ इस ने जिडर आ गिया आफ्ट्र इस यह गया अबसे ऐसने डाइट राइट लिया राइट की तन लिया थार्टी मीटर 30 meter तक right किया उसके बाद क्या किया उसने he reached to his uncle house his father was not here उसके father यहां पर भी नहीं थे not here from there he went 100 meter to his north 100 meter वो north में चला गया 20 यहां तक और 80 तक यहां चला गया हो जो total distance कितना हुआ 100 meter का ठीक है उसके बाद बोलता है कि how far did he meet his father from the starting point अब यहां पर उसके father उसको मिल चुके हैं बोलते कि उसस्टार्टिंग पॉइंट से कितनी दूरी पर अभी जहां पर उसके इसके father मिले है situation में देखा चाहिए कैसे बताओगे अगर ऐसे ऐसे करोगे तो कितना होगा क्या ऐसे क्योंकि यह रास्ते से गिया है तो क्रॉसिंग हो रहा है तो आप क्या कह सकते हो यह 60 ऑफित only gimbal होशकता है नहीं इस तरह से नहीं है आपने हाइट डिस्टेंस बढ़ा है अगर इसका ह्सकते यहां पर इस तरह से आपको इस तरह निकालना पड़ेगा अब यह थार्टी है यह वाला पूशन कितना होगा टोटल यहां से लेके 90 है यहां तक यह 60 होगा यह 20 है उपर वाला पोशन कितना होगा 80 का होगा यानि कि महारे पास एक डाइग्राम बन की यह डाइग्राम बनी इस तरह से जिसका बेस कितना है 60 मीटर और यह वाला पोशन कितना है 80 मीटर ठीक है और आपको निका हाई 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 पार्टी नूस कर दो बेस कितना है 60 का स्केर प्लस आपका 80 का स्केर हाई हाई पार्टी नूस स्केर इस्काल टू 3600 प्लस 6400 अब आम इनको प्लास कर दो हाई पार्टी ने उसके रिसकल टू 10,000 अब ये स्केर का इसको रूट लग जाएगा है एक की वैलू आएगी अंडर मीटर है ठीक है अंडर मीटर आपका जिन बच्चों ने हंडर मीटर आंसर किया वह विल्कुल सही इसका वान फोर्टी नहीं आएगा अभी आपने ड्रेक्शन वालग पड़ा है से की शार्ट कर्टर दिस्टैंस बताओ ऐसे ऐसे जाना है तो आप इस तरह से सोच रहे होंगे कि इस तरह से जा सकते थे ऐसे 60 और यहां पर 80 60 और 80 140 इस टैंस होजएगा ऐसा नहीं है तो राइट आप्शन इस भी हम यहां पर देखिए नेक्स कोशन ब्लेलेशन का है एक्स इस बाई ब्रदर और जल्दी से पढ़ो और इसका अंतर मार एक्स जो है वो बाई का ब्रदर है यानिकी प्लस का होगा वीडियो को पास कर सकते हो अगर आपको ज्यादा टाइम चाहिए एक्स जो है वो बाई का ब्रदर है यानिकी प्लस है प्लस मतलब मेल है वाई जड़ वाइफ वाई जो है जड़ की वाइफ है हुए यानने की ये माईनस में फिमेल है और ये मेल है ठीक है मेडिए फ्लस में है क्यूंकि या अप्ल्स में कपपल हैं Z is W wife. Z is W son Z is W son Z o is W son W wife इया B की wife है यानने की ये प्लस में है degrees में mother है ये या आपस में कपल है What is the relation of B with Y V का Y के साथ क्या relation होगा V है जो ये father है किसके Z के और Y है वो Z की wife है तो यानि कि इसका relation के साथ हुआ father in law ससूर जी अब इस question को विद्यान से देखिएगा और इस concept मार कीजिए जल्दी से How many singers are neither neither players nor teachers कितने सारे ऐसे singers हैं जो की ना तो players है ना तो teachers है यानि कि जो ये singer आप दियां पर देख लिए हो rectangular इसका ऐसा कौन सा पार्ट है ना तो वो teachers में आना चाहिए ना तो वो players में आना चाहिए only option आपका 28 28 जो है वो ना तो singers है सुरी ना तो वो players है ना तो वो teachers है अब इसको भी बनाया हो जल्दी से आगया आपका symbolic operation जिसका आप numerical operation भी कहा सकते हो board mouse का concept यहां पे use होगा next Sunday गो आपका English का टेस्ट होगा sectional test mock test number 3 if a means minus b means divide c means plus और d means multiply I hope आपने विदक इसको solve कर दिया होगा जिन्होंने नहीं किया वो चीज को देखें ध्यान से देखें यह चीज उस दिन भी मैंने बोली थी कि आपको इसी तरह से चीज़े पूछी जाएंगे a का मतलब यहां पर minus है तो यहां पर जो चीज दीए इसको लेकते है 15 है b का मतलब यहां पर क्या है b का मतलब divide divide कर दो 3 के साथ c का मतलब यहां पर प्लस है तो प्लस कर दो 24 के साथ और a का मतलब यहां पर minus है तो 12 और d का मतलब multiply यह तू ठीक है तो मास क्या कहता है सबसे पहले multiply करो कितना आएगा 24 और यह कितना आएगा 29 29 माइनस करो कितना आएगा फाइफ ठीक है यह इस तरह से करने होते हैं शुर्दा इंस्टिट्ट्ट कंड़क्ट क्लासेश इंस रिमोट विलेज चा इंस्टिट्ट्ट में इंस्टिट्ट्ट को क्लासेश कंड़क्ट करनी चाहिए रिमोट विलेज में कहने का मतलब की रूरल एरियस में बताये इन में से कुन सी स्टेडमेंट यहां पर एक स्ट्रोंग स्टेडमेंट होगी first second third sorry first second यहां फिर दोनों यहां फिर दोनों ना इधर होंगी पताया य। क्या हमें रिमोट्ट बिलेजस में इंस्ट्टिूट से क्लास्स अंडूक्त करनी चाहिए देखते हैं क्या कहते हैं यह सब्सक्राइब करने चाहिए क्योंकि कुछ लोग ऐसे होते हैं बच्चे होते हैं जो कोचिंग से अब आप भी देख लो यह कैसा भी जो कोचिंग्स हैं जमू में कितनी चल रही है कश्मीर में चल लिए कुछ एरिय के लोग ऐसे भी हैं जहां पर बच्चे कोचिंग इंस्टिजूट नहीं जा सकते क्योंकि उनका आने जाने का टाइम ही इतना वेस्ट हो जाएगा इतना वो पढ़ नहीं पाएंगे तो यह वाला आपका क्रेक्ट हो जाता है फर्स्ट स्टे अगर यह बोड़ है कि अगर इस्टिचूट से हमें वहां पर क्लासे कंड़क्ट करते हैं तो हमावें इतना एकनामिकली प्रॉफिट यहां पर नहीं देखने हो मिलेगा तो दोस्त दोनों स्टेटमेंट यहां पर स्ट्रॉंग देख रहे हैं तो इसका जो राइट जो पैटन लग रहा होगा उसी पैटन के रिकोर्डिंग आपने कोशन को सॉल्व करने है अगर अगर आप यहां पर देखो आपको यहां पर लिखेगा इस तरह से शोटा वाली लाइन पीछे बड़ी वाली आगे इस तरह से फिर उसके बाद क्या हो जाता है यही सेम लाइन आपकी यहां पर चली जाती है ऐसे और यहां पर तीन पॉइंट बन जाते हैं यहां पर दो बन रहे हैं इसको चोड़ो फ इस तरह अगर यह जैसे है जो यहां पर होगी व कि शूर्री कि यह भी जैसे यह है ऐसे होगी फिर बड़ी की दिस्वोगे ऐसे होगा होगा कि नहीं होगा ऐप कौन सा option option B आपने इसमें मुझे नहीं देखने हैं आपने अपने आपको देखने हैं इसको चीज को करेक्ट कर लीजीगा यहां पर D आ जाएगा यहां पर D होगा यह यह option A यह B यह C और यह D और यहां पर O की जगह D है करो इसको फोल मैंने जैसे बताया था आपको किस तरह से करोगे वीडियो को पास करो और इसका अंसर मार करो A और D नहीं दिखना चाहिए साथ में बी और E साथ में नहीं दिखना चाहिए और O N नहीं दिखना चाहिए A, D, साथ में नहीं दिखना चाहिए और B, E, B साथ में हमें नहीं दिखना चाहिए सिम्पल दी बात है O, क्या लिका हमने O, N O, N A, D, B O, N A, D, B, E O, N दिख रहा है कहीं पर A, D, यहां पर मैंने बोला था यह गलत हो चाहिएगा B भी दिख रहा है गलत हो चाहिएगा और आपको बोला है O, N O, N दिख रहा है O, N नहीं दिख रहा था N नहीं है यहां पर A, D दिख रहा है A, D भाला फाल कर गया है A, D भी दिख रहा है यहां पर A, D यहां पर B दिख रहा था यहां पर नेक्स कोशन देखिए मिस्सिंग नंबर सीरीज का आप सब जब तक कोशन आपसे सॉल्फ नहीं होता वीडियो को प्लेय मत कीजिए ठीक है क्योंकि मैं जल्द में इसको करवा दूंगा फिर आप बोलोगे हमें सॉल्फ करना था सर ने पहले सॉल्फ कर दिए हैं मैंने आपको यख का आधा नहीं है तर्ष कर्रागा ऐयं और यहां पर वहीं अच्छे तीन में जलोगे एक यहां कि यहांपे कितना चार कर्या यहां उल्फाथ को सकता हं यहंते ने हो आठ पर यहां पर अगर स्कुर्ड करें हम दसमें स्कुर्ड गया और इसमें इस्कुर्ड करें 6 और आफका 6 कि गलत पैटन यह नहीं लगे अपैटन कुछ और लग रहा है पैटन लग रहा है पाटन ये लग रहे 10 x 1.5 कितना है गा 15 plus 1 is equal to 16 16 x 1.5 is equal to 24 plus 1 sorry 2 is equal to 20 26 26 इस ऐसे से करोगे इसको कितना होगा है 26 और उसका खाफ 39 और आपका 39 plus 3 करोगे तो 42 पिल्कुल सही जा रहे हैं 3 42 अब आपको करना है 42 को इस तरह से और आपको करना है जो भी आएगा उसके साथ आपको 4 को प्लेस करना है 42 और आपका आता है 21 3 और आपको 6 63 और 63 प्लस पूर आपको था है 67 67 इस दो प्रेक्ट अप्शन आप आप अगर आप अब है हम यहां पर देखिए यांटर सीरीज है कम्प्लेट अफ्लाइंग सीरीज जी एच के ल आम पी व क्योंग व च्याव चल रहे और इसका अगर गयाप के कोडिंग की करने पड़ती है जी एच जी एच साथ ही रहते हैं आई आई जी टीक है के एल एम एन ओ तीन का गयाप इसका बीच में देखिए क्या हूँ और एस टी यू बी फोर का गयाप एकस वाई जैट ए एक मिनटे यहां पर दो का गयाप तीन का गयाप चार का गयाप यह निकी पांच का गयाप यह बी यहां पर आएगा सी और डी सी डी अप्शन भी अब आप बोलोगे सर आप समझा नहीं दो इसमें मैं समझाओंगा नहीं दोस्तों यह अपका सेक्शन टेस्ट चल ला है इसमें सिर्फ आपको आंसर मिलेंगे किस तरह से साल्व हो रहे हैं वो चीज़ देखिए ध्यान से आपने देखना है कि इन में से कौन सा ऐसा वर्ड है जो कि नहीं बनता है इन लैटर्स को जोड़के कौन सा वर्ड नहीं बनता हैं लास्ट में सिर्ट करते हैं सी में जंत इस इंट कर्णे देख में अरी अ औरी ए यह उपने हैं तो बनेगा आपका यह नहीं क्योंकि असी आप हैं नहीं आप्षण ए जयुक्ष यह पूर्टा अप्ष्ण नहीं आप्ष्ण यह मार किया विल्गुल सभी वारणसी गंगा मत्रौ में क्यों नहीं है बारण असी में गंघारीवर है मत्रह में कुल बैदा लिट से पताओ करो कमेंट कि पताओ जल्दी से are नसी में गंगा मत्रह में कौन है नर्मधा गंगा टावरी यमुना तो आपकी है यमुना अब इस चीज़ को देखिएगा इन दी फाइनल लिस्ट आफ 60 60 स्लेक्टेट कैंडिडेट्स अनुजा बास रैंक वास 35 फ्राम दी टॉप एंड बिनीता रैंक वास 30 रैंक 39 फ्राम दी वॉटम यह कोशन मैंने को होमर के लिए था मुझे याद आ गया कॉपी कर लिया अब अब अच्छे इसका अंसर वीजी मार कर लेंगे देखिए टोटल बच्चे हैं 60 ठीक है अनुजा का रैंक है वहाँ से टॉप से कितना है थर्टी फिप्ट पे थर्टी फिप्ट से टॉप में यान और बनीता का कहां से है बॉटम से कितना है थर्टी नाइंट कहां तक होगा इसके फ्रंट में कितने बच्च होगा सबसे पहले बड़ी बात है कि फ्रंट में कितना बच्च होगा इसके पीछे थर्टी फॉर है आगे कितने होगे 25 आगे कितने होंगे 25 यहां पे कितने बच पर इसे फालो फालो ये 25 को कर दिये अब यहां पर आगया 25 यहाद रखना 25 आ गया अब इसका 25 यहां पर 25 हो गया अब यह 25 से कितनी गब है 39-25 24 और 25 14 14 यहां पर कम याद रखना 14 यहां पर कम है और चार यहां से ले लेगी अगर यह इस पे चले जाएगी 25 पर यह पूंचुकिया ठीक है 25 पर यह पूंचुकिया और इसको अभी 14 आगे जाना है यहां पर यहां पर यह जाएगी कितने बच्चे आ रहे हैं पर एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा ते पंदरा आगे जाएगी है तो अब एक चीज़ का यहां पर हम आइडिया हो चुका है कि टॉप में बनाने पड़ेगी इस तरह से 25 और 34 वह आके बैठी है यहां पर उसको 14 पिछे हो जाना है यानि कि 34 हां जी 31 पर वो 31 पर कितनी हो जाएगी फोर इसके रहां कितनी हो जाएगे फोर और टैन काम पर जाएंगे 21 पर तो 21 से लेके 35 तक कितना बच्चा होगा यह चीज़ एक 21 22 3 4 5 6 7 8 9 10 30 31 32 33 33 only 33 with 30 35 पर वो बैठी है तो इसको मैं देख लिए हूँ इसकी पॉजिशन बनेगी 22 पर अगर यहां पर देखिए यह 25 है यह 34 पीछे चोड़के आ रही है 35 रहेंग है टॉप से और इस लटकी को जाना है 39 पॉजिशन पर और यह कहां पर बन रही है हमें नहीं बता यह बन रही है इस लटकी के 22 रहेंग पर अब 22 से लेके 34 तक 12 होता है तो right option is B अब यहां पर देखिए which figures is the given embedded कौन सी figure यहां पर यहां पर यह वाली figure आपको कहां पर यहां पर देखती है देखने को मिल रही है तो यह figure आपको visualization में भी पूछी जा सकती है इसलिए मैंने यह slay bus में रखती है अब आपको जैसे practice question होंगे सेक्ट लाए जाएंगे topic wise तो आपको बड़ी सारी ऐसी चीज़े देखने को मिलेगी तो एक new होंगी आपके लिए यह चीज़ आपको यहां पर लगता है यहां पर होगी मुझे तो नहीं लगता है यहां पर यह क्रास इस तरह से यह गलत है यह हो नहीं पर हो सकती option crd यह option ऐसे है बिल्कुल घ्यांपे एसरे और यह line ऐसे है यह line ऐसे भी नीचे थोझी उपर रहे तरह नाँ नीचे यह लाइन ऐसे हैं और यह सीड़ा से थाप को तरह छी थोड़ी तरह हो चुकित हुछी होगी तो स्वाप्षन आपका आसे हो जाएगा यह चीजा होते हैं आपको जच करनी हो एक अब बताएं यह वाले सीट्र करी है कि find out the correct figure which could be formed by the rotating अगर figure को हम rotate करें space space orientation वाली तेक है अब किस तना से चीज़ फिगर को हम कहां पर rotate कर नहीं गुमानी नहीं है अब आपको लगता है यह फिगर वोगी नहीं यह भी नहीं यह नहीं आप्शन आपका सिर्फ यह गर आपको इसको इस प्रक्ताना से rotate कर तो यह फिगर आपके को इसी फिगर फाम में देखने को मिलती है आप समाल लैन कैप्टल लेटर्स में से कोशन में जुका है जल्दी से देखिए अब इसको कोडिंग डिकोडिंग मानों कुछ भी समझो जल्दी से करो इसको अंसर कि समाल लैन साफ टेबल तेबल का क्या हुगा टी का देखो सबसे पहले सर टी का ौप्शिन को देखो एंड फाट स्वाट है और बाकी आगे चेक करना पड़ेगा वी न फंव और उसके B का L का देखो L का E है और E का देखो क्यों यह N, F, O, E क्या हूँ N, F, O, E क्या हूँ C is the only option अब यह बाला topic कहां से आया है सर यह dictionary matching बाला दोस्तों क्या होता है कि CGL में यह question भी पूछे जाते हैं वहाँ पर भी आपके same label same topic है तो CGL आपको यह पूछ सकता है तो JKSL भी हो सकता है कि CGL की copy करें तो इसलिए आपको यह topic भी आपको अब करवाया जाएगा याद रखना है चीज़ को आप भूल नहीं सकते हैं चीज़ को ठीक है arrange the word sequence in which the dictionary के according आपको word को arrange करना है अगर आपको यह पहला बनता है तो इसको आपको ऐसे लिखना है फिर अगर सेकंड यह बनता है तो थर्ड इस तरह से arrange करना है चीज़ करना है अप्शन देख लो बहले यह option है बनाओ copy पर इसको लिखो बनाओ सबसे पहले अगर मैं यहां पर देखू तो ए सी सी अभी टॉपिक करवाओंगा मैं आपको जिनको समझनी आ रहे है डिक्षिनरी में जब आप बढ़ डूंटे हो तो अगर आपको डूंडना होता है कि प्रैक्टिस प्रैक्टिस सी टी आई सी प्रैक्टिस वर्ड बेखना होता है ठीक है सबसे बहले आपको पी दिखेगा ठीक है फिर आपको पी के दिखेगा पी के ए से जो आपके लैटर स्टार्ट हो रहे होंगे वर्ड ठीक है फिर उसके बाद बी से स्टार्ट हो रहे होंगे फिर आप को सी से स्टार्ट हों चाहिए हैं इस तरह से हैं अभी हम पर देख सकते हैं आप यह तरह सकता है चो पर है कि जो पराइस होगा आप्शन वन और तू कैसे होगा वो चीज वह हमें देखेंगे यू सबसे पहले गुन आता है ओ पहले आता है इसलिए एक हमारा वर्ड बन जो का है यह एकॉर्ड पहले आएगा फिर उसके बाद एसी सी यहां पे है क्या उबाद में आएगा क्या उबाद में आएगा तो यहां भी फर्स्ट आएगा उसके बाद उसके बाद गुन आएगा यू तो आ जब इसका हो गया ना सी वालेगा तो इसकी priority खतम इसकी priority खतम नेक्स देखो यू देखो एको आईर वालेगो फूर्थ आएगा फिर आपका फिर आपका लास्ट में एको साइट आज जाएगा थर्ड जोन्होंने option a mark किया बिल्गूल सही किया है तो दोस्तों यह था अच कमा आनाना है आपका स्कोर क्या है और लेवल आफ टेस्ट किया है बस एक तीन घो pare ने काम करनी है लाइक करना है स्कोर बताना है और अप लेवल आफ टेस्ट बताना है और यह pag國aty अलियगरहां पे मिल जाएगा और कल मिलेगा इस टैस्ट के 24 कोष होने के बाद और बिद तैस्ना ऑगाईस और नेक्स टैस्ट के लिए रड़ी रहें अगर आप इस टैस्ट के लिए रड़ी नहीं होते हो तो अभी मुझे बता दो तको नहीं करूंगा क्यूंकि बचे वीडियो बहुत सारे कम देख रहे हैं इसलिए path अगर आप अभी नहीं देख रहे हो कोई बात नहीं जब आपके एक्जाम आएंगे आप एक दो बार इन कोश्चन को भूल जाओगे फिसे आप इस टेस्ट को देज रखते हो ये कहीं नहीं जाएंगे इनकी प्लेइलिस्ट है लग से बनी रहेंगी जैसे स्टॉक कर देंगे क्योंकि 10 मोग टेस्ट उनके लिए हमने प्रोवाइड कर दिया है जिसमें रीजिनिंग के मैथमेंटिस के इंग्लिश के जनल नौलेज के विए दो से तीन हो चुके हैं मैथमेटिस के मारे तीन हो चुके हैं इसी के साथ हम उसको चीज को क्लोज कर रहे हैं और क्योंकि अब यह इस पर ही हम चीज़े के काम करेंगे क्योंकि इस लेबस आपका यह भी कवर हो चाहेगा वहां पर हो चाहेगा ऐसी बात नहीं है जो भी यह डव्यू के लिए रीजिनिंग लाई जाएगी वह आपके लिए इंपॉर्टन नहीं यह मिसलीनियस तोर पे कि यहाँ